पिछले एपिसोड में आपने देखा कि नगीना ने नागेश को स्वीकार कर लिया था। वहीं नगीना ने त्रिपुरारी पंडित की सारी सच्चाई भी अपनी माँ को बता दी थी। त्रिपुरारी पंडित को पता लग चुका था कि नगीना एक नागिन है और वह नागेश नाग से मिलने जाती है। वहीं त्रिपुरारी पंडित नगीना की नागिन होने की सच्चाई सबको बताने वाला था। अब आगे। नागेश से मिलने के बाद नगीना घर आ जाती है और थोड़ी ही देर बाद त्रिपुरारी पंडित भी उनके घर पहुँच जाता है।
हा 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 हा। है क्या कोई घर में?
पंडित जी आप अचानक से इतनी सुबह सुबह?
जरा नगीना को तो यहाँ बुलाओ।
क्या हुआ पंडित जी? आप काफ़ी भड़के हुए लग रहे हैं।
नहीं नहीं, मैं बहुत खुश हूँ। सच में बहुत खुश हूँ मैं। हा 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 हा।
अच्छा ऐसा क्या हो गया?
अभी पता लग जाएगा जब तुम्हें अपनी नागिन बेटी की सच्चाई पता लगेगी।
क्या? नागिन? आप कहना क्या चाहते हैं पंडित जी?
हाँ सही सुना। नगीना तुम्हारी बेटी एक नागिन है।
आप कैसी बातें कर रहे हैं पंडित जी? मैं नहीं मानती ये सब।
अभी सब दिख जाएगा।
यह असंभव है पंडित जी। मैं तो आपकी बातों से हैरान हूँ। कहीं आप कोई मज़ाक तो नहीं कर रहे?
मैं मज़ाक नहीं करता। मैं एक तंत्र मंत्र वाला पंडित हूँ। मेरी बातें मज़ाक नहीं होती।
तभी त्रिपुरारी बीन बजाने लगता है और नगीना को बीन की आवाज़ सुनाई देने लगती है और तभी वहाँ एक सांप रेंगते हुए आ जाता है।
माँ, ये देखो, सांप।
हाँ बेटा, दूर रहे।
देखा, आ गई तेरी बेटी।
नहीं, यह मेरी बेटी नहीं है। तभी त्रिपुरारी और ज़ोर से बीन बजाने लगता है और तभी वह सांप इंसानी रूप में आ जाता है और वह और कोई नहीं, बल्कि नगीना ही थी।
देखो सब सच्चाई। हा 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 हा।
घर के सभी लोगों को यह देखकर होश उड़ जाती हैं। हे भगवान, मेरी बेटी एक नागिन है।
हाँ तेरी बेटी एक नागिन है।
हे भगवान, दूर हो जाओ इससे।
हाँ सब दूर रहो। अब तो ये नागिन सिर्फ़ मेरे काम आएगी।
नगीना, तुम एक नागिन हो। माँ, देखो ना।
हाँ सोम, उससे दूर हो जाओ, ये हमें डस लेगी। जल्दी से कमरे में जाओ। नहीं माँ, इसे मत करिए, मैं आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊँगी। हे भगवान, हम इतने टाइम से नागिन को पाल रहे थे।
ये रजनी ने ही नागिन पैदा की है। अब हम इनके साथ एक पल नहीं रह सकते।
लेकिन माँ, नगीना ने तो कभी किसी को नुकसान नहीं पहुँचाया। हम इतने वक्त से साथ ही तो थे। तू चुप कर।
नगीना, चुपचाप मेरे साथ चलो।
हरगिज नहीं दुष्ट, मैं तेरे साथ कभी नहीं जाऊँगी।
ऐसे नहीं मानेगी तू।
तभी त्रिपुरारी उस पर एक पाउडर छिड़क देता है, जिससे नगीना तड़पने लगती है। माँ, बचाओ मुझे माँ। नहीं, मैं कुछ नहीं कर सकती। मैं एक नागिन का साथ नहीं दे सकती।
चलो माँ कमरे में।
तभी रजनी और सोम कमरे में चले जाते हैं। तभी त्रिपुरारी नगीना पर बार बार पाउडर छिड़कता है, जिससे नगीना बेहोश हो जाती है।
गोपाल, नगीना को उठाकर मेरे साथ चलो। लेकिन कहाँ? हम इससे नागमणि लेना चाहते हैं और मुझे इसमें तुम्हारी मदद चाहिए।
और इसके बाद गोपाल नगीना को उठाकर त्रिपुरारी के साथ किसी रहस्यमयी जगह पर चला जाता है।
इसे कहाँ लेकर जाना है पंडित जी? इस नगीना को हम पहाड़ी की गुफा में ले जाते हैं।
और वहाँ मैं इसे तड़पाऊँगा और इससे नागमणि लेकर ही रहूँगा।
तो त्रिपुरारी और गोपाल बेहोश नगीना को उठाकर एक गुफा में ले जाते हैं और पंडित वहाँ बीन बजाना शुरू करता है। तभी नगीना को होश आता है। त्रिपुरारी, मुझे छोड़ दे दुष्ट, तू मुझे उठाकर क्यों ले आया है यहाँ?
क्योंकि मुझे नागमणि चाहिए, भले उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े।
तुझे नागमणि कभी नहीं मिलेगी, तू ढोंगी है।
नागमणि तो तुझे देनी ही पड़ेगी, अब मेरे चंगुल से बचकर कहाँ जाएगी?
चाचा जी मुझे बचाइए, ये ढोंगी आपको भी मार देगा।
नहीं, मैं तुझे कभी नहीं बचाऊँगा नागिन।
तो नगीना बहुत भागने की कोशिश करती है, लेकिन त्रिपुरारी बार बार एक पाउडर छिड़क कर उसे रोक लेता है। नगीना चिल्लाती है, मुझे छोड़ दे, मुझे जाने दे।
हरगिज नहीं, अब मुझे नागमणि दिए बिना तू यहाँ से नहीं जा सकती।
मैं नागिन हूँ और मैं नागमणि की रक्षा करती हूँ।
फिर रक्षा करती करती तू भी मारी जाएगी। मैंने पहले भी कई नागिनों को मारा है, अब तू भी मर।
दुष्ट, तेरा अंत बहुत बुरा होगा।
मेरा अंत तो जब होगा तब होगा, अभी तो तेरा अंत है।
तो इसी तरह त्रिपुरारी उस पाउडर से और बीन बजाकर नगीना को तड़पाता है। नगीना कभी नाग बनती है तो कभी इंसान।
<laughs> बहुत मज़ा आ रहा है मुझे इसे तड़पाने में। हाँ, आज इस नागिन का आखिरी दिन है।
और वही नागेश को अपने भीतर यह एहसास हो गया था कि नगीना किसी मुसीबत में है।
हे भगवान, मुझे लग रहा है नगीना किसी मुसीबत में है।
तभी नागेश नाग रूप में हवेली में चला जाता है, पर उसे नगीना कहीं दिखाई नहीं देती।
मुझे एहसास हो रहा है कि नगीना बहुत बड़ी मुसीबत में है। मुझे उसके पास जाना होगा।
तभी नागेश अपने एहसास से पहाड़ी की गुफा में पहुँच जाता है और वह देखता है कि त्रिपुरारी पंडित नगीना को बहुत तड़पा रहा था।
छोड़ दे मेरी नगीना को, वरना तू मारा जाएगा।
ओ, तुम्हारा नाग साथी भी आ गया। अब दोनों साथ ही मरेंगे।
हम नहीं, तुम दोनों मरोगे। जाने दे इसे।
मुझे इससे नागमणि चाहिए। इसे समझाओ कि मुझे नागमणि दे और अपनी जान बचा ले।
तुझे नागमणि कभी नहीं मिल सकती। तू इसके लायक नहीं है, नीच।
तभी नागेश भी इंसानी रूप में आ जाता है और त्रिपुरारी नागेश को भी तड़पाने लग जाता है। छोड़ दे मेरे नागेश को पापी।
<laughs> अब तू पहले तेरे नागेश को ही मरते देख।
नहीं, ऐसा मत कर, इसे जाने दे।
अगर तू इसकी ज़िंदगी बचाना चाहती है तो नागमणि लाकर दे दे हमें।
नहीं नगीना, नागमणि किसी भी कीमत पर नहीं देनी है।
ठीक है, तो फिर दोनों एक दूसरे की मौत का तमाशा देखो।
कभी त्रिपुरारी नागेश पर पाउडर छिड़क कर उसे और ज़्यादा तड़पाता, कभी वह नगीना को तड़पाता तो कभी नागेश को।
<laughs> अभी भी सोच ले नगीना, इसकी जान बचा ले।
नहीं नगीना, चाहे मैं मर जाऊँ, लेकिन नागमणि इनके हाथ कभी नहीं आनी चाहिए।
लेकिन नगीना से नागेश की पीड़ा देखी नहीं जा रही थी। आखिर वह हार मान लेती है। रुक जा त्रिपुरारी, रुक जा, मैं तुझे नागमणि लाकर दे दूँगी।
कहीं तू झूठ तो नहीं बोल रही?
नहीं नहीं, मैं सच में लाकर दूँगी, मेरे नागेश को छोड़ दे।
तभी त्रिपुरारी रुक जाता है।
ठीक है, जब तक तू नागमणि को लेकर मेरे पास नहीं आती, तब तक ये नागेश मेरे कब्जे में रहेगा। जल्दी जा नगीना और नागमणि लेकर सीधा यहाँ आ जा। अगर नहीं आई तो मैं तुझे फिर से पकड़ ही लूँगा और नागेश भी मारा जाएगा।
नहीं नहीं, इसे कुछ मत कहना, मैं ज़रूर आऊँगी।
तो
तभी नगीना अपने नागिन रूप में आ जाती है और जल्दी से हवेली में पहुँचती है और फिर से इंसान बन जाती है। माँ सो, मुझे आपकी मदद चाहिए। दूर हो जा नागिन मुझसे, हमें तुझसे डर लगता है। नहीं माँ, ऐसे मत कहो, मुझे मदद चाहिए, वरना वे लोग नागेश को मार देंगे। भला हम इसमें क्या कर सकते हैं, और ना जाने कौन है ये नागेश। माँ त्रिपुरारी पंडित बहुत बुरा है, तांत्रिक है, उसे नागमणि चाहिए और नागेश से मैं प्यार करती हूँ। तो तुम मेरे पास क्यों आई है नागिन? यहाँ से चली जा नागिन, हमें तुमसे बहुत डर लग रहा है। आप लोग मुझसे मत डरिए, मैं किसी को कुछ नहीं कहूँगी। लेकिन कोई भी नगीना की बात सुनने को तैयार नहीं था। वह रोती हुई वहाँ से वापस चली जाती है। अब मैं क्या करूँ? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। मैं नागेश को मरने के लिए नहीं छोड़ सकती। और फिर नगीना पेड़ों के बीच एक जगह पर जाती है जहाँ मिट्टी में एक शिवलिंग होता है। उस पर ही नागमणि रखी होती है। हे शिव शंकर, मुझे माफ़ कर देना, लेकिन मुझे यह नागमणि लेकर जानी ही होगी, वरना वह लोग नागेश को मार देंगे। तो जैसे ही नगीना नागमणि निकालती है, वहाँ पर हर तरफ़ से चार सांप आ जाते हैं और सभी इंसानी रूप ले लेते हैं। मुझे जाने दीजिए साथियों, वरना वह लोग नागेश को मार देंगे।
नहीं, हम तुम्हें ये नागमणि नहीं ले जाने दे सकते।
लेकिन मेरा नागेश मुसीबत में है। नगीना सही कह रही है, हमें इसकी सहायता के लिए इसके साथ जाना चाहिए। नहीं बहन, वह तुम लोगों को भी मार देंगे।
चाहे जो हो, हम नागेश को बचाएँगे।
लेकिन अभी मुझे यह नागमणि लेकर जाने दो। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। अगर मैं नागमणि के बिना गई तो नागेश की मृत्यु निश्चित है। ठीक है, तुम ये नागमणि ले जाओ, हम भी वहाँ पर आएँगे और तुम्हारी सहायता करेंगे। तो नगीना जल्दी से नागमणि लेकर उस गुफा में पहुँच जाती है। त्रिपुरारी और गोपाल उसे देखकर बहुत खुश हो जाते हैं।
शाबाश नगीना, जल्दी से नागमणि मुझे दे दो।
तो गोपाल नागमणि अपने हाथ में लेता है, तभी त्रिपुरारी को गुस्सा आ जाता है।
गोपाल, छोड़ दे इस नागमणि को, तू इसे हाथ लगाएगा, तू इस लायक नहीं है। पंडित जी, ये आप क्या कह रहे हैं?
तभी त्रिपुरारी अपनी शक्ति से उस पर एक सांप छोड़ देता है और वह गोपाल को डस लेता है। गोपाल वहीं मर जाता है और त्रिपुरारी वह नागमणि उठाकर वहाँ से भागने लगता है।
<laughs> नागमणि मिल गई।
तभी उसके सामने बहुत सारे नाग नागिन आ जाते हैं और त्रिपुरारी के ऊपर चढ़ने लगते हैं।
छोड़ दो मुझे, जाने दो। धोखेबाज नगीना, तू अपने साथियों को लेकर आई थी।
तूने भी तो धोखा दिया था।
और मैं तो अच्छे कार्य के लिए ही यह सब कर रही थी।
ये तूने अच्छा नहीं किया।
तभी वह सभी नाग नागिन त्रिपुरारी पर चढ़कर उसे मार देते हैं और इस तरह से नागमणि की सुरक्षा भी हो जाती है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।
हाँ आज आप ही की वजह से हम दोनों ज़िंदा हैं।
कोई बात नहीं बहन, ये तो हमारा फ़र्ज़ था।
अब हम इस नागमणि को लेकर वापस उसी जगह पर जा रहे हैं।
ठीक है तो सभी नाग नागिन उस नागमणि को लेकर चले जाते हैं। वहीं नगीना और नागेश घर पहुँचते हैं। त्रिपुरारी पंडित ने गोपाल चाचा जी को मार दिया। नहीं! हाँ चाची जी, मैंने कहा था ना कि वह पंडित धोखेबाज है। तभी सुभद्रा और नीरू ज़ोर ज़ोर से रोने लगते हैं। मैं भी माँ को कहती थी, लेकिन इन्होंने मेरी कभी बात नहीं सुनी। इन्हीं की वजह से आज मेरे पापा इस दुनिया में नहीं रहे। नहीं नीरू, ऐसे मत कह, मुझसे गलती हो गई। माँ, मैं यहाँ से हमेशा हमेशा के लिए जा रही हूँ।
माँ जी, हमें आशीर्वाद दीजिए।
नहीं नागेश, ये हमसे डरते हैं और ये हमें कभी नहीं अपनाएँगे। अब हम अपनी ही दुनिया में खुश रहेंगे।
ठीक है नगीना, अब हम चलते हैं।
अब से आप इस हवेली में खुशी खुशी रहिएगा। तो इसके बाद नागेश और नगीना नागलोक में एक साथ खुशी खुशी रहते हैं। वहीं उसका परिवार भी अब अच्छे से हवेली में रहता था, लेकिन वह लोग गोपाल को खो चुके थे। बुरे कर्म का बुरा।